हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो का हमारा टॉपिक है top twenty most repeated one word substitution in S S C G D constable exam. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं S S C G D constable exam में आए हुए बीस ऐसे one word substitution के बारे में जो परीक्षा में बार बार पूछे गए हैं। तो इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा जिससे कि एक भी क्वेश्चन मिस ना हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस क्लास। हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हमारा पहला क्वेश्चन है a solution for all difficulties और डिसीजेस। इसका हिंदी अनुवाद होगा सभी कठिनाइयों या बीमारियों का समाधान। तो इस क्वेश्चन के लिए जो one word यूज होगा वह है पैनेसिया। इसका हिंदी मीनिंग होता है रामबाण इलाज। इस आंसर के बराबर में हमने एक इमेज दिया हुआ है जिससे कि आपको इसका आंसर याद रखने में आसानी रहे। Second question, something no longer in use. इसका हिंदी मीनिंग होगा कुछ ऐसा जो अब उपयोग में नहीं है। इसके लिए one word यूज होगा ऑब्सोलीट, जिसका हिंदी मीनिंग है अप्रचलित। Question number three, a place where birds are kept. इसका हिंदी मीनिंग होगा वह स्थान जहां पक्षी रखे जाते हैं। तो इसके लिए जो one word आएगा वो आएगा एवियरी, जिसका हिंदी मीनिंग होता है पक्षी साल। तो चलिए अब बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की। Question number four, a sound that can not be heard. इसका हिंदी मीनिंग होगा ऐसी आवाज़ जो सुनाई नहीं देती। इसके लिए one word यूज होगा इनऑडिबल, जिसका हिंदी मीनिंग होता है अश्रव्य। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number five, a partial or total loss of memory. इसका हिंदी मीनिंग होगा स्मृति का आंशिक या कुल नुकसान। इसके लिए one word यूज होगा एमनेसिया, जिसका हिंदी मीनिंग होता है भूलने की बीमारी। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Question number six, the life of a person written by himself. इसका हिंदी मीनिंग होगा स्वयं के द्वारा लिखा गया व्यक्ति का जीवन। इसके लिए one word आएगा ऑटोबायोग्राफी, जिसका हिंदी मीनिंग होता है आत्मकथा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number seven, a place where fights take place. इसका हिंदी मीनिंग होगा वह स्थान जहां लड़ाई झगड़े होते हों। इसके लिए one word आएगा अरीना, जिसका हिंदी मीनिंग होता है अखाड़ा। अब बढ़ते हैं हम next question. Number eight, a person who compiles dictionaries. इसका हिंदी मीनिंग होगा एक व्यक्ति जो शब्दकोशों का संकलन करता है। इसके लिए जो one word यूज होगा वह है लेक्सिकोग्राफर, जिसका हिंदी मीनिंग होता है कोशकार। Next question, question number nine, that which can be seen through. इसका हिंदी मीनिंग होगा जिसके माध्यम से देखा जा सकता है। इसके लिए जो one word यूज होगा वह है ट्रांसपेरेंट, जिसका हिंदी मीनिंग होता है पारदर्शी। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Number ten, a person who eats too much. इसका हिंदी मीनिंग होगा एक व्यक्ति जो बहुत ज़्यादा खाता है। इसके लिए जो one word यूज होगा वह है ग्लूटोन, जिसका हिंदी मीनिंग होता है पेटू या भुक्कड़।
Next question, question number eleven, that which can not be wrong. इसका हिंदी मीनिंग होगा वह जो गलत नहीं हो सकता। इसके लिए जो one word यूज़ होगा वह होगा इनफेलिबल, जिसका हिंदी मीनिंग होता है अचूक। इसी के साथ बढ़ते हैं अगले question. Question number twelve, the study of ancient events and societies. इसका हिंदी मीनिंग होगा प्राचीन घटनाओं और समाजों का अध्ययन। इसके लिए जो one word यूज़ होगा वह है आर्कियोलॉजी, जिसका हिंदी मीनिंग होता है पुरातत्व। Next question, question number thirteen, a city which is multicultural. इसका हिंदी मीनिंग होगा एक शहर जो बहुसांस्कृतिक है। इसके लिए जो one word यूज़ होगा वह है कॉस्मोपॉलिटन। इसका हिंदी अनुवाद हमने नहीं दिया है क्योंकि इसका कोई खास हिंदी अनुवाद होता नहीं है। इसी के साथ हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की। Question number fourteen, a place where fish are kept. इसका हिंदी मीनिंग होगा वह स्थान जहां मछलियां रखी जाती हैं। तो इसके लिए one word यूज़ होगा एक्वेरियम, जिसका हिंदी मीनिंग होता है मछली घर। Next question, question number fifteen, a collection of poems. इसका हिंदी मीनिंग होगा कविताओं का संग्रह। इसके लिए जो one word यूज़ होगा वह होगा एंथोलॉजी, जिसका हिंदी मीनिंग होता है संकलन। इसी के साथ अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Question number sixteen, a place where coins are made. इसका हिंदी मीनिंग होगा वह स्थान जहां सिक्के बनाए जाते हैं। इसके लिए जो one word यूज़ होगा वह होगा मिंट, जिसका हिंदी मीनिंग होगा रुपया बनाने का कारखाना। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seventeen, the keeper of a museum. इसका हिंदी मीनिंग होगा संग्रहालय का रखवाला। इसके लिए जो one word यूज़ होगा वह होगा क्यूरेटर, जिसका हिंदी मीनिंग होता है संग्रहाध्यक्ष। इसी के साथ बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की। Question number eighteen, persons working at the same place. इसका हिंदी मीनिंग होगा एक ही स्थान पर काम करने वाले। इसके लिए जो one word यूज़ होगा वह होगा कलीग्स, जिसका हिंदी मीनिंग होता है सहयोगी। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Next question, question number nineteen, a person who eats human flesh. इसका हिंदी मीनिंग होगा एक व्यक्ति जो मानव मांस खाता है। इसके लिए जो one word आएगा वह आएगा कार्निवाल, जिसका हिंदी मीनिंग होता है नरभक्षी। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो आज की इस वीडियो का यह आखिरी क्वेश्चन होगा question number twenty, things और पीपल of the same kind. इसका हिंदी मीनिंग होगा एक ही तरह की चीज़ें या लोग। इसके लिए जो one word आएगा वह होगा होमोजीनियस, जिसका मीनिंग होता है एक जैसे। हमें उम्मीद है कि ये क्वेश्चन आपके एग्जाम्स के लिए यूज़फुल होंगे। तो इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। इसी के साथ अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले ट्वेंटी क्वेश्चन के साथ।